Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 24 January का Current Affairs डिस्कस करने वाले हैं। I hope आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा और क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी आपके डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और आप सभी के लिए टेलीग्राम चैनल पर क्विज अपलोड कर दी जाएगी, वहां जाकर आप इसे अटेंड कर सकते हैं। इस लेक्चर की pdf भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, who has become the new chairman of Indian Farmers Fertiliser Cooperative? भारतीय किसान उर्वरक सहकारी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं दिलीप संघानी बने हैं। और इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कॉर्पोरेटिव के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने दिलीप संघानी को कॉर्पोरेटिव का सेवनटीन्थ नंबर का जो चेयरमैन है ये बनाया है और ये बलविंदर सिंह की जगह लेने वाले हैं, जिनका पहले जो 11 अक्टूबर 2021 को इनका निधन हो गया था। और इससे पहले जो संघानी है ये 2019 से इफ्को के जो वाइस प्रेसिडेंट है इसके रूप में काम कर चुके हैं। चलिए इफ्को की हम बात कर लेते हैं। तो जो इफ्को है ये Indian Farmers Fertiliser Cooperative Limited इसकी फुल फॉर्म है और ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा फर्टिलाइजर कॉर्पोरेटिव ऑर्गेनाइजेशन है। इफ्को ने 40,000 कॉर्पोरेटिव इसके मेंबर हैं इफ्को के और यह ऑर्गेनाइजेशन मेनली फर्टिलाइजर्स के प्रोडक्शन और मार्केटिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इफ्को का जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली के अंदर है। ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 3 नवंबर 1967 को और इसके चेयरमैन कौन बन गए हैं? तो ये दिलीप संघानी बन गए हैं। चलिए टॉप 5 प्रेसिडेंट की हम बात कर लेते हैं। तो जो, अ, new co chairman of the Finance Industry Development Council, तो ये बने हैं कमलेश गांधी। वित्त उद्योग विकास परिषद के नए सह अध्यक्ष बने हैं ये। इसके बाद में बात करें India Yamaha Motor Private Limited के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये बने हैं इशिन चिहाना बने हैं। और Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये संजीव मेहता बने हैं। और डिज्नी के 90 इयर्स, अ, की हिस्ट्री के अंदर डिज्नी बोर्ड की पहली जो वुमन चेयरमैन है ये कौन बनी है? तो ये सुजैन अर्नोल्ड बनी है। नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये प्रदीप शाह बने हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो ये भी थोड़ा आप ध्यान रखिएगा। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, with which country Hindustan Aeronautics Limited has signed an agreement for the export of advance light helicopter ALH M K third? Hindustan Aeronautics Limited ने उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर ALH M के थर्ड के निर्यात के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये किया है मॉरिशस के साथ में किया है। और मित्र देश के डिफेंस एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स जो लिमिटेड है इसने एक एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर ALH M के थर्ड के एक्सपोर्ट के लिए मॉरिशस गवर्नमेंट के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। और जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है, इसके अनुसार A L H M K third 5.5 ton class का एक multi role multi mission versatile helicopter है। और ये इंडिया और विदेशों में प्राकृतिक आपदाओं के टाइम कई लाइफ सेविंग मिशन पर ये जा चुका है। चलिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की हम बात कर लेते हैं। तो ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था ट्वेंटी थर्ड दिसंबर 1940 के अंदर। इसका हेडक्वार्टर बेंगलोर, कर्नाटका के अंदर है। इसके चेयरमैन एम डी आर माधवन है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, Who has been appointed by the Reserve Bank of India as the chairman of Unity Small Finance Bank? भारतीय रिजर्व बैंक ने किसे यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो ये किया है विनोद राय को किया गया है। और हम बात करें तो विनोद राय केक से रिटायर होने के बाद बैंक बोर्ड ब्यूरो के हेड रहे हैं। बीबीसी की हम बात करें तो ये पब्लिक सेक्टर के बैंकों में टॉप पोस्ट पर अपॉइंटमेंट के लिए गवर्नमेंट की एक एडवाइजरी बॉडी है। चलिए आरबीआई की हम बात कर लेते हैं तो RBI regulates all the banks in India. Bharat में जितने भी बैंक होते हैं उन्हें आरबीआई के द्वारा रेगुलेट किया जाता है और इसकी फुल फॉर्म है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था फर्स्ट अप्रैल 1935 को और ये किस अधिनियम के थ्रू ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के थ्रू ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था। और इसके बाद में बात करें हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है, इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास। और अब प्रेजेंट के अंदर आरबीआई की में चार डिप्टी गवर्नर है, ये कौन कौन से हैं? तो ये है महेश कुमार जैन, माइकल पात्रा, एम राजेश्वर राव और टी रविशंकर है। और बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है? तो ये भी आरबीआई को कहा जाता है। और Reserve of India when the bank was nationalised, तो ये नेशनलाइज्ड इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ है? तो ये फर्स्ट जनवरी 1949 को हुआ है। इसके बाद में हम बात करें तो जो भारतीय रिजर्व बैंक के पहले अंग्रेजी गवर्नर कौन थे? तो ये इस, इनका नाम है सर ऑसबॉर्न थे। और इसके बाद में बात करें तो जो भारतीय रिजर्व बैंक है इसके गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? तो ये प्रधानमंत्री वित्त मंत्री की सलाह पर करता है। और शुरुआत के अंदर जो आरबीआई है इसका जो केंद्रीय कार्यालय स्थापित किया गया था ये कोलकाता के अंदर स्थापित किया गया था। फिर आरबीआई का जो केंद्रीय कार्यालय है इसको स्थायी रूप से मुंबई से ट्रांसफर कर दिया गया 1937 के अंदर और अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ बन गया है? मुंबई के अंदर बन गया है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। फोर नंबर क्वेश्चन है, which word has been chosen by Oxford University Press as children's word of the year for the year 2021? Oxford University Press ने किस शब्द को वर्ष 2021 का children word of the year चुना है? तो ये एंजाइटी जो वर्ड है इसको चिल्ड्रन ऑफ ईयर चुना गया है। और इसके बारे में बात करें तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने अपने रिसर्च के बेस पर जो एंजाइटी वर्ड है इसको 2021 के children's word of the year के रूप में चुना है।
इसके अंदर टॉप फाइव वर्ड्स की हम बात करें तो फ़र्स्ट पोजीशन के अंदर है एंजाइटी जो वर्ड है, ये है। सेकंड है चुनौतीपूर्ण चैलेंजिंग फिर है अलगाव आइसोलेट फिर है कल्याण वेल बीइंग और फाइव पोजीशन के अंदर है लचीलापन रेसिलियंस फाइव पोजीशन के अंदर है तो ये टॉप फाइव वर्ड है। Top five words of year की हम बात कर लेते हैं तो जो डिक्शनरी डॉट कॉम ने किस वर्ड को 2021 का वर्ड ऑफ़ ईयर चुना है तो ये है अलोयशिप। कॉलेज डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ़ ईयर 2021 चुना है तो ये है एनएफटी। और ऑक्सफोर्ड ने किस वर्ड को Oxford Hindi word of the year 2020 के रूप में चुना है तो ये है सेल्फ रिलायंस, आत्मनिर्भरता जो वर्ड है इसको चुना गया था। और मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी ने किस वर्ड को 2021 का वर्ड ऑफ़ ईयर चुना है तो यह है वैक्सीन। फिर बात करें कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने 2021 का वर्ड ऑफ़ ईयर क्या चुना है तो यह है परसवीरेंस। फाइव नंबर क्वेश्चन है who has been honoured with Genesis Prize 2022 Genesis Prize 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है अल्बर्ट वोला को सम्मानित किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और अल्बर्ट वोला को जेनेसिस प्राइज 2022 अवार्ड दिया गया है और ये फाइजर फार्मास्यूटिकल कंपनी के चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है। और इन्हें कोविड 19 वैक्सीन जिसका नाम है फाइजर बायोएनटेक कोविड 19 वैक्सीन, इसके विकास के अंदर उनके प्रयासों के लिए यह अवार्ड दिया गया है। और इसे क्या बोलते हैं तो इसे यहूदी नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। और जो जेनेसिस प्राइज है, जो इनके बारे में हम बात करें तो ये यहूदी लोगों को दिया जाने वाला एक मिलियन डॉलर का वार्षिक पुरस्कार है, जिन्होंने अपनी उपलब्धियों, मानवता में योगदान और यहूदी मूल्यों के प्रति प्रतिबद्धता की मान्यता में महत्वपूर्ण व्यावसायिक सफलता हासिल की है। तो उन लोगों को ये पुरस्कार दिया जाता है। और इस बार किसे मिला है? इस बार मिला है अल्बर्ट वोला को मिला है, जो फाइजर फार्मास्यूटिकल जो कंपनी है इसके चेयरमैन और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है। चलिए टॉप फाइव प्रेस्टीजियस अवार्ड के बारे में हम बात कर लेते हैं। हमारा क्वेश्चन का टाइप अवार्ड से था तो कुछ और भी इंपॉर्टेंट अवार्ड है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले है डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2021, ये किसे मिला है? तो ये मिला है हर्षाली मल्होत्रा को दिया गया है। इसके बाद में first South Korean actor to win a Golden Globe award, तो ये किसे मिला है? ये मिला है ओ यंग सू को दिया गया है। इसके बाद में है best actor in drama at the seventy ninth Golden Globe awards 2022, तो ये विल स्मिथ को मिला है। इसके बाद में बात करें जो रामनाथ गोयनका अवार्ड है, ये किसे दिया गया है? तो ये मिला है जिशान ए लतीफ को दिया गया है।
और world CEO winner of the year 2021 award किसे दिया गया है? तो ये किशोर येदम को दिया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स है तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन है which country has successfully test fired Arrow three missile किस देश ने एरो थ्री मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो ये किया गया है इसराइल के द्वारा किया गया है। और इसराइल ने एरो थ्री मिसाइल का सक्सेसफुली टेस्ट किया है। और इस टेस्टिंग को लीड किसने किया है? तो ये इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री के द्वारा किया गया है। और इसे अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए डिज़ाइन किया गया है। और इसके बारे में बात करें तो ये जो पूरा सिस्टम है, ये एल्गोरिथम बेस्ड है मतलब बिल्कुल सटीक है और ये किसी भी आने वाले खतरे को फ़ौरन पकड़ लेगा और इसकी जानकारी थिएटर कमांड को दे देगा। फिर ये कुछ ही सेकंड के अंदर जवाबी कार्रवाई के अंदर दुश्मन की जो मिसाइल है, इसे ये मिसाइल मार गिराएगी। तो ये जो है, इसे पृथ्वी के वायुमंडल के बाहर बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने के लिए इसे स्पेशली डिज़ाइन किया गया। चलिए इसराइल की हम बात कर लेते हैं। तो Israel is located in the continent of Asia. जो इसकी कैपिटल है, ये है जेरूसलम। इसराइल की करेंसी है इजरायली शेकेल। इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर है, ये है नफ्ताली बेनेट। इसराइल के प्रेसिडेंट है इसाक हरजोग। फिर बात करें what is the name of parliament तो ये है नेसेट। इसराइल की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये है जॉर्डन नदी। लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज का क्या नाम है? तो ये है माउंट हरमोन। फिर है जो सर्वाधिक सबसे ज़्यादा जो यहूदी है, ये कौन सी कंट्री में रहते हैं? तो ये इसराइल के अंदर रहते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन है Saint Nino de la Fuente Garcia has passed away at the age of 113 who was he? Saint Nino de la Fuente Garcia का 113 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये कौन थे? तो ये oldest person in the world सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति थे पूरे विश्व के अंदर। और इनके बारे में हम बात करें तो दुनिया के सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति स्पेन के थे ये। और ये Saint Nino de la Fuente Garcia इनका नाम था, इनकी मौत हो गई है। और ये 112 साल और 341 दिन के थे। और 24 दिन के बाद में क्या है, इनका 113वां जो बर्थडे है, ये आने वाला था। और सैन नीनो ने सितंबर 2021 के अंदर Guinness book of world record के अंदर सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति होने का रिकॉर्ड अपने नाम करवाया था। और उस समय इनकी जो एज थी, ये 112 साल 211 दिन थी। चलिए टॉप फाइव डेथ्स की हम बात कर लेते हैं जो रिसेंटली हुई है और आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से ये पूछी जा सकती है। तो सबसे पहले है चार्ल्स गेशके, इनकी डेथ हुई है, ये कौन थे? तो ये है को फाउंडर ऑफ़ एडोब और pdf.
फिर है अहमद हुसैन, जिनकी डेथ हुई है, ये कौन है? तो ये फॉर्मर फुटबॉलर थे। फिर है डॉक्टर ककरला सुब्बा, इनकी डेथ हुई है, ये कौन थे? तो ये फ़ेमस रेडियोलॉजिस्ट थे। फिर है रंजीत सिन्हा, इनकी डेथ हुई है, तो ये कौन है? तो ये है सीबीआई के जो पूर्व प्रमुख है, ये थे। फिर है जी वी जी कृष्णमूर्ति, इनकी डेथ हुई है, तो ये थे फॉर्मर इलेक्शन कमिश्नर थे, पूर्व चुनाव आयुक्त थे, तो थोड़ा ये भी ध्यान रखिएगा आप। एट नंबर क्वेश्चन है where has the statue of Kargil war hero Captain Vikram Batra been unveiled by the Indian Army Kargil युद्ध के नायक कैप्टन विक्रम बत्रा की प्रतिमा का अनावरण भारतीय सेना द्वारा कहाँ किया गया है? तो ये पालमपुर हिमाचल प्रदेश के अंदर किया गया है। कैप्टन विक्रम बत्रा की हम बात करें तो ये भारतीय सेना के एक अधिकारी थे जो 1999 के जो कारगिल वॉर है, इसके अंदर इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और इनको मरणोपरांत जो परमवीर चक्र है, इससे इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। और भारत द्वारा इंटरसेप्ट किए गए पाकिस्तानी सेना के आंतरिक संदेशों को अक्सर उन्हें शेरशाह या शेर किंग कहा जाता था और इनके ऊपर एक फ़िल्म भी बन चुकी है जिसका नाम शेरशाह है। और हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में बुधवार को कारगिल युद्ध के नायक कैप्टन विक्रम बत्रा की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। ये आप फ़ोटो देख सकते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन है according to the report released in 2022 who has become the most popular leader in the world 2022 में जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे लोकप्रिय नेता कौन बने हैं? तो ये बने हैं नरेंद्र मोदी जी बने हैं। सी इसका करेक्ट आंसर है। और फेवरेट लीडर्स की लिस्ट के अंदर 71 परसेंट रेटिंग के साथ जो इनका नाम है, ये टॉप पर रहा है। और पीएम नरेंद्र मोदी ने नवंबर 2021 के अंदर भी वर्ल्ड मोस्ट पॉपुलर लीडर की लिस्ट में ये टॉप पे रहे थे। और यह वेबसाइट प्रेजेंट के अंदर Australia, Brazil, Canada, France, Germany, Bharat, Italy, Japan, Mexico, दक्षिण कोरिया, स्पेन, यूनाइटेड किंगडम और अमेरिका में जो गवर्नमेंट लीडर्स है और जो पॉपुलर लीडर्स है, इनकी रेटिंग को ट्रैक करती है। Name of top three leaders की हम बात करें तो फ़र्स्ट पोजीशन के अंदर है नरेंद्र मोदी, जो प्राइम मिनिस्टर है इंडिया के। फिर है एंद्रेस मैनुएल लोपेज ओब्राडोर, जो है मैक्सिको के राष्ट्रपति है। थर्ड पोजीशन के अंदर है मोरियो दाग्रे, जो है इटली के प्राइम मिनिस्टर है। और ये इशू किसने की है? तो मॉर्निंग कंसल्ट के द्वारा ये इशू की जाती है। फिर इसके बाद में बात करें मॉर्निंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस की, विश्व के जो तेरह नेताओं की सूची के अंदर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन का जो पोजीशन है, ये सिक्स पोजीशन के अंदर है।
और 43 परसेंट रेटिंग मिली है इनको। फिर बाइडन के बाद में है कनाडा के राष्ट्रपति जस्टिन ट्रूडो, उनका नाम है जिन, जिनको भी 43 परसेंट की रेटिंग मिली है। और ऑस्ट्रेलिया के पीएम स्कॉट मॉरिसन को 41 परसेंट की रेटिंग मिली है। टेन नंबर क्वेश्चन है Who has launched Saathi mobile app to avoid fraud in the stock market? Share बाज़ार में धोखे से बचने के लिए साथी मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो ये सेबी के द्वारा लॉन्च किया गया है Securities and Exchange Board of India के द्वारा लॉन्च किया गया है और सेबी ने इन्वेस्टर्स एजुकेशन पर साथी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है और इस न्यू ऐप के अंदर जो मेन एम है इसका, ये इन्वेस्टर्स को स्टॉक मार्केट के बारे में एक्यूरेट नॉलेज के साथ एम्पावर करना है और ऐप लार्ज स्केल पर इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स को पूरा करेगा, जिन्होंने रिसेंटली मार्केट में एंट्री की है और अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू जिन्होंने व्यापार किया है। चलिए सेबी के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था 12 अप्रैल 1992 को। इसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है और इसके चेयरमैन है अजय त्यागी। चलिए 22 जनवरी के हम क्वेश्चन रिवाइज कर लेते हैं। फ़र्स्ट क्वेश्चन है एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो ये कर रहा है, इंडिया कर रहा है। सेकंड क्वेश्चन है 19 जनवरी 2022 को राजपूत राजा महाराणा प्रताप की कौन सी पुण्यतिथि मनाई गई है? तो ये मनाई गई है तीन जो पुण्यतिथि है, ये मनाई गई है। थर्ड क्वेश्चन है, किस देश की अध्यक्षता में वर्ष 2022 की ब्रिक्स शेरपाओ की पहली बैठक आयोजित हुई है? तो ये हुई है चाइना की अध्यक्षता में की गई है। फोर नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय लोक कला महोत्सव में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये जीता गया है सुमित भाले ने जीता है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, विदेशी टीमों के घर पर एक दिवसीय इंटरनेशनल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं विराट कोहली बने हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में टोरंटो वाटर फ्रंट मैराथन का टाइटल स्पॉन्सर कौन बन गया है? तो ये टीसीएस बन गया है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस जो बन गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस टेनिस प्लेयर ने 2022 सीज़न के बाद संन्यास लेने की घोषणा की है? तो ये की है सानिया मिर्ज़ा ने की है। एट नंबर क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरी के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए ऊपरी आयु सीमा में पाँच वर्ष की वृद्धि करने का निर्णय लिया है? तो ये लिया है मेघालय गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, वैश्विक निवेश रुझान मॉनिटर रिपोर्ट 2021 को किसने जारी किया है? तो ये जारी की गई है United Nations Conference and Trade and Development के द्वारा।
डी इसका करेक्ट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन है, तेईस से 28 जनवरी 2022 तक होने वाला ऑपरेशन सर्द हवा किससे संबंधित है? तो ये बीएसएफ से संबंधित है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स से रिलेटेड है। और ये है 22 जनवरी का StudyGlows क्वेश्चन। नासा अंतर्राष्ट्रीय वायु और अंतरिक्ष कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय है, तो यह है जानवी डंगेती है। और उनके बारे में बात करें तो ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली है, 19 साल की है और इन्होंने इतिहास रच दिया है। जानवी पहली भारतीय छात्रा है जिन्होंने अमेरिकी स्थित NASA launch operations Kennedy space के सेंटर के अंदर international air and space programme को पूरा किया है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा। और ये है आज का study glows question. Three trillion dollar market value वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन सी बनी है? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। I hope आपको ये सेशन पसंद आ रहा होगा। और आज के सेशन का जो pdf है और जो क्विज है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहां जाकर आप इसे अटेंड कर सकते हैं, इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और गाइज अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो आप इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो चलिए मिलते हैं हम नए सेशन के अंदर। थैंक।